बिसमिल्लाइ रह्मान रखीम, अस्सलाम अलेकुम, तोड़े विल स्टार्ट विल्ट विल्ट टाइप नंबर 4, यूज्ट एक्सराइस 1.2 टाइप नंबर 4 में, एक्स्पोरेंशल एक्वेशन्स दीग रहे होंगे, जिनको हम, वार्याटिक एक्वेशन्स में, रेड्यूस करेंगे, और फिर उनका सुलूशन से, फाइंड करेंगे, तो, एक्स्पोरेंशल एक्वेशन्स क्या है, विच्वेशन्स एक्स्पोरेंशल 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 एक्स्पोरें यानि एक कोई भी नमबर है जो सीओ से ग्रेडर हो और उनका एक्वल ना हूँ तो जब हम एक्स्पिनेशन एक्विशन को क्वाडिक एक्विशन में रिड्यूस करते हैं तो हम a raised to power x को y से रिख्लेस करते हैं और पिर उस equation को further solve करते हैं तो यह इसे हम टाइब नमर पूर से आभी इस टाइब से क्रिस्चन सब्सक्राइब करते हैं जो इस टाइब से होते हैं तो आपको ज्यादा प्रियाग हो जाएगा तो आपको जाएब से लिख्लेस करते हैं equal 0 3 raise to power 2x minus 10th dot 3 raise to power x plus 9 equal 0 call this equation number 1 अब लिट यहां बेले की जगा बे 3 आ रहा है A raise to power x तो यहां पी 3 raise to power x है 3 raise to power x equal y call this equation number 2 अब इस equation 2 का square लेते हैं यहां जखने हैं साइड का भी square लेते हैं और राइट हैं साइड का भी square लेते हैं तो यह हो जाएगा 3 raise to power 2x equal y square call this equation number 3 तो अब आप देखें अब equation 2 और 3 को equation number 1 बेपट करेंगे याई 3 raise to power 2x की जगा पे y square को पूट करेंगे और 3 raise to power x की जगा पे y को पूट करेंगे 2 and 3 equation number 1 3 raise to power 2x की जगा पे y square को पूट करतें minus 10 अपनी के लापे रहा है 3 raise to power x की जगा पे y को पूट करतें plus 9 equal 0 तो यह quality equation में reduce हो गया अब इसको factorization से solve करते हैं यह फिक्राइजिशन से solve हो सकता है completeing distribute से solve हो सकता है qualitative formula से सब्सक्राइज आपके मरजी आप जिसमें सब्सक्राइज से solve करना चाहूं सही होगा तो अब हम इसको factorization से solve करतें यहां भी coefficient 1 है तो जब मैं 1 को 9 से multiply करता हूं तो product आथा है 9 तो 9 की ऐसी factors हम find करने पड़ेंगे जिनके product से 9 आता हो जिनके sum से minus 10 आता हो तो जब हम minus 1 और minus 9 को multiply करें सो minus into minus plus 9 आता है 9 plus 9 आता है product से 9 आता है condition satisfy होगा आप second condition को check करतें कि minus 10 आता है या नहीं सो minus 1 minus 9 minus 1 minus 10 तो आप देखें second condition भी satisfy होगा सो minus 1 और minus 9 एची दोन पर से जिपको हम multiply गए तो प्लस 9 आता है और जिब का हम sum ले तो minus 10 आता है तो अब minus 10 y को split करतें minus y वेंट और minus 9 y वेंट plus 9 equal 0 अब एन दोनों terms मेंची common लेना पड़ेगा और एन दोनों terms मेंची common लेना पड़ेगा तो taking commons y square और minus y वेंचे y common है तो जब मैं y को common देता हूं तो y minus 1 में जाता है minus अब दी जगा में लेगा 9y minus 9y plus 9 में minus 9 common है तो यहां पर y minus into plus 9 9 वना जाहेगा इक्वल 0 again taking common क्योंकि y के साथ भी y minus 1 है और minus 9 के साथ भी y minus 1 है तो y minus 1 common है तो again y minus 1 को common लेते हैं so minus y minus 1 into y minus 9 equal 0 two pictures आ रहे हैं y minus 1 equal 0 and y minus 9 equal 0 अब y के value finite करी है तो minus 1 को right hand side आप एक्वेशन शिप्ट करते हैं यह minus 1 है तो यह plus 1 हो जाएगा यहां पर minus 9 को right hand side आप एक्वेशन शिप्ट करते हैं तो यह plus 9 हो जाएगा अब आप यहां पर देखें 3 raise to power x equal y यालि हमें x की value finite करनी है तो y की जगा पर 3 raise to power x को put करते हैं so 3 raise to power x equal y तो हम इचीस variable यालि x की value find करते हैं वह is x point i तो जब हम x point की value find करते हैं तो x point की value जब x जब is x point i और इसकी value हम find करते हैं तो इसके लिए basis का same होना जोड़ी है तो इसको इस तरह x करते हैं 3 raise to power x equal 1 3 raise to power 0 because every base time power 0 equals 1 every base time x point 0 equals 1 तो आप देके basis same है इसको compare करें so x equal 0 x solution set हमारा 0 आ गया अब यहां पे y की जगा पे 3 raise to power x को put करते हैं 3 raise to power x equal 3 square basis same है सही है so compare करें x equal 2 हमारा solution set एक 0 हो गया और 2 हो गया तो यह ता हमारा question number 1 में part 10 question number 1 part 11 part 11 part 12 expansion equation से आपने यह खुद ही solve करने है सहीर कुछ भी problem हो तो आप comment section में पूछ सकते हो I think so this is enough for today thank you very much take care कुछस झात्ता प्रुप भी में संगर क्या जत्ता प्रुब जरी खाम क्युआ यह क्या ऊप्रूश प्रुब गाई क्या त मित्ता क्या चुब कर दो आपक क्या